हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल पुश्पा रसोई आज मैं आपके लिए इंस्टेंट बढने वाला नेपलीज मिक्स अचार लेकर आई हूँ मेरे कलिक नी मुझे सजेस्ट किया है आपके साथ सेयर करूँ इसे मैं आपके साथ सेयर कर रही हूँ आईए स्टार्ट करते हैं ये छे आलू है उबलेवे एक आलू के चार पीस करने हैं एक गाजर एक क्यूकंबर एक अनियन धनिया थोड़ा से दनिया मैं गार्णिसिंग के लिए रख रही हूँ दो हरी मिर्च सॉल्ट नमक स्वाधनस्वा रखियेगा निम्बू कारस पो टेबली स्पून रोस्टेट तिल हाफ कप तिल को रोस्ट करके हमें उसे ग्राइंड करना है वन टी स्पून रेड चिली पाउडर आलो गाजर और ककडी जो हमने रेडी करके रखा है आईए उस पर तड़का लगाते हैं 4 टेबली स्पून कुकिंग ओईल आप कोई भी कुकिंग ओईल यूज कर सकते हो वन टी स्पून मेथी दो हरी मिर्च हरी मिर्च को बीच से काटके दो इससे बनाने हैं वन टी स्पून हल्दी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इंस्टेंट बनने वाला अचार रेडी है आईए सौर्व करते हैं यह इंस्टेंट बनने वाला अचार फ्रीज में रखकर दो दिन तक खाया जा सकता है आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मत बूलें कर दो